नमस्कार, मैं doctor Vipin Bansal, vastu consultant. मैं हमेशा ही आपको vastushastra के साथ साथ अपने अनुभव की खास बातें बताता रहता हूँ। आज मैं आपको factory के साथ लगती हुई दूसरी factory खरीदनी है तो उसके बारे में खास बात बताना चाहूँगा। मैंने रिसेंटली एक factory की विजिट की है। उनका प्लान था कि साथ लगती हुई factory हमें लेनी है, तो क्या vastushastra के अनुसार उसे ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं, इसके बारे में उन्होंने मुझे अपने यहाँ इनवाइट किया था। उनकी अपनी जो factory है वो ईस्ट फेसिंग यानी पूर्वमुखी है और उनका अपना जो काम है गार्बेज पॉली बैग बनाने का काम है, जो कि हॉस्पिटल्स वगैरह में यूज़ होती है। तो उन्हें अपने यहाँ कुछ मशीनें और लगानी थी, तो इसलिए उन्हें अपने साथ लगती हुई जगह लेनी थी, क्योंकि उनकी factory में जो स्पेस था वो कंप्लीट फुल हो चुका था और अब उन्हें अपना काम बढ़ाने के लिए दूसरी factory की रिक्वायरमेंट थी। तो उनके साथ लगती हुई जगह उन्होंने लेने का विचार बनाया है। उनकी जो अपनी factory थी, जिस factory में वो काम कर रहे थे, इस factory में काम कर रहे थे जो कि ईस्ट फेसिंग यानी पूर्वमुखी थी। और जो साथ लगती हुई factory है वो ये है जो कि इस factory के नॉर्थ में यानी उत्तर दिशा में लगती है, जिसका गेट साउथ ईस्ट में आता है। और जो अपनी पुरानी factory है उसका जो गेट है उसका नॉर्थ ईस्ट में मेन गेट आता है। तो अपनी factory के नॉर्थ में लगती हुई factory आप खरीदना चाहें खरीद सकते हैं, लेकिन उसमें भी कुछ कंडीशंस होती है कि बनी हुई प्रॉपर्टी है तो उसके अंदर क्या वास्तु के अनुसार वो सारी चीज़ें सही है या नहीं है। जब मैंने इनकी ये factory देखी तो factory देखने के बाद पता चला इनके यहाँ जो पोर्शन बना हुआ था वो इस प्रकार से बना हुआ था। यहाँ नॉर्थ वेस्ट में यानी ये कॉर्नर बन जाता है नॉर्थ वेस्ट, यहाँ आ जाता है नॉर्थ और ये आ जाता है नॉर्थ ईस्ट। जब मैंने कहा कि ये जगह अच्छी नहीं है क्योंकि पूरी की पूरी बिल्डिंग नॉर्थ में बनी है और साउथ खाली है, तो कहा बंसल जी इसके पैसे हमने दे दिए हैं और ये जगह हमने ले ली है, अब ये बताओ इस जगह में हमें एज पर वास्तु करना क्या चाहिए। जब मैंने देखा तो ये टॉयलेट यहाँ पर, ये ड्राइववे बनाया हुआ था और ये शेड डला हुआ था और शेड का जो स्लोप था वो ईस्ट से वेस्ट की ओर था। तो मैंने कहा कि ये जगह एज पर वास्तु अच्छी नहीं है, आपको ये जगह नहीं लेनी चाहिए। तो बोले बंसल जी ये जगह तो हम ले चुके हैं, अब ये बताएं इस जगह के अंदर हम एज पर वास्तु क्या कर सकते हैं जिससे कि हमारी मशीनें बढ़िया चले। तो मैंने उनको सलाह दी कि आप इस हिस्से को कंप्लीट कवर करें और जो शेड का स्लोप है वो ईस्ट से वेस्ट की ओर है तो उसे वेस्ट से ईस्ट की ओर जरूर करना है। बोले बंसल जी ये काम हम कर देंगे, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। इनकी factory जो पुराने वाली factory है वो रोड लेवल से लगभग तीन फुट के करीब ऊंची है और ये factory रोड लेवल से लगभग एक फुट के करीब ऊंची है, क्योंकि इसके अंदर सारा फर्श टूटा हुआ भी है, शेड का स्लोप भी करना है, सारा प्रॉपर तरीके से रेनोवेट करनी है। तो मैंने कहा कि इसको भी आप प्रॉपर तरीके से रेनोवेट कर लें, कोई दिक्कत नहीं है। फर्श की ढलान भी वेस्ट से ईस्ट की ओर लानी है। बोले बंसल जी बिल्कुल हम ये काम कर देंगे और जो नॉर्थ ईस्ट का रूम है ये रूम भी हटाना है। बोले बंसल जी ये भी काम हम कर देंगे, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये रूम बाद में बना हुआ है और इस रूम के ऊपर शेड डाला हुआ, चादरें डाली हुई है, दीवार हट जाएगी, चादर हट जाएगी, तो ऐसे में जो नॉर्थ ईस्ट का कॉर्नर है वो ओपन हो जाएगा, फर्श की ढलान सही हो जाएगी, शेड की ढलान सही हो जाएगी। फ्लोर लेवल हमारे पुरानी factory से नई factory का फ्लोर लेवल नीचा रहेगा। ये तो हो गई सारी बातें हमारी इसकी एज पर वास्तु हम क्या कर सकते हैं। इसी में एक बात और कही मैंने उन्हें कि एक गेट आप ईस्ट नॉर्थ ईस्ट में यहाँ पर भी जरूर लगाएं। बोले बंसल जी हम ये सारे काम बिल्कुल कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब उनकी मेन एक कंडीशन और थी कि हमें दोनों factory की कनेक्टिविटी अंदर से करनी है। उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, जब भी हम दो factory को एक करते हैं, आपस में मिलाते हैं, तो उनका वास्तु चेंज हो जाता है, बदल जाता है। तो ऐसे में हमें एंट्री कहाँ से किस हिस्से से लेनी, ये पॉइंट भी बड़ा ही महत्वपूर्ण होता है कि जब हम दो factory को इकट्ठे करते हैं तो उसमें से जो एंट्री निकालते हैं वो एंट्री हमें कहाँ से निकालनी चाहिए, इस factory के हिसाब से और उस factory के हिसाब से दोनों के सेंटर के पार्ट से एंट्रेंस निकालनी है, ताकि दोनों factory का जो सेंटर बनता है, जो ब्रह्म स्थान बनता है, वो खुला खाली हो जाए। ऐसा होने से दोनों factory आपकी बहुत बढ़िया चलेगी। बोले बंसल जी ये सारे काम हम बिल्कुल कर लेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब इनके यहाँ पुरानी factory के अंदर भी कुछ कमियां थी, वो कमियां भी मैंने इनको बताई। इन्होंने अपने यहाँ जैसे ये factory बनी हुई है ऐसे ही ये factory भी इस प्रकार से बनी हुई है। इसके साउथ वेस्ट में यहाँ पर एक टॉयलेट बनी हुई थी।
बोले बंसल जी हम काम तो बहुत करते हैं, पैसा भी आता है लेकिन रुकता नहीं, कहीं ना कहीं गलत जगह खर्च हो जाता है। गलत जगह का मतलब जहां अननेसेसरी खर्चे आ जाते हैं वहां वो पैसा चला जाता है, जो प्रॉफिट घर पहुंचना चाहिए वो घर नहीं पहुंचता। तो मैंने देखा कि इनके यहाँ साउथ वेस्ट में जो टॉयलेट बनी हुई है उसका फ्लोर लेवल लगभग नौ इंच के करीब नीचा था। तो मैंने कहा, क्योंकि ग्राउंड फ्लोर पर सिर्फ एक ही टॉयलेट थी, तो मैंने कहा कि आप इस टॉयलेट का फ्लोर लेवल जैसे नौ इंच डाउन है ऐसे ही पूरी factory के फ्लोर लेवल से नौ इंच अप करेंगे तो मेरा अपना मानना है कि आप अपनी इस factory से पैसा अपने घर जरूर लेकर जाएंगे, सेविंग के रूप में लेकर जाएंगे। आज मैंने आपको बताया कि अपनी factory के साथ लगती हुई जगह लेते समय किन किन खास बातों का ध्यान रखना चाहिए। यदि आप भी अपने घर के, अपनी factory के, अपने ऑफिस के साथ लगती हुई जगह खरीदने जा रहे हैं तो एक बार vastushastra के अनुसार विचार जरूर कर लीजिए, क्या वो जगह आपके लिए प्रॉफिटेबल है या नहीं है, है तो उसके अंदर क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। मैं अपने YouTube channel पर जो वीडियो बनाता हूं, जिस प्रकार से वीडियो बनाता हूं, बिल्कुल सिंपल सरल तरीके से बनाता हूं ताकि आप मेरी वीडियो को बहुत अच्छे तरीके से समझ सकें। जिस प्रकार हम आपको स्क्रीन पर मैप बनाकर हर एक चीज़ के बारे में डिटेल से समझाते हैं, शायद ही यूट्यूब पर कोई वास्तु कंसल्टेंट इस तरीके से आपको समझाता हो। आप मेरी वीडियो को एक बार नहीं कई बार देखें, सुने, समझे और विचार करें। आपको लगता है कि मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी सही है तो आप अपने घर के साथ लगता हुआ घर खरीदने जा रहे हैं, प्लॉट खरीदने जा रहे हैं या अपनी factory के साथ लगती हुई factory खरीदने जा रहे हैं तो उसके बारे में एक बार विचार जरूर करें, क्योंकि कोई भी प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो लाखों रुपए में, करोड़ों रुपए में खरीदी जाती है। एक गलत डिसीजन जिंदगी भर के लिए पछतावे की बात बन जाती है। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप इतने पैसे लगा रहे हैं तो एक बार वास्तु कंसल्टेंट की सलाह जरूर लें। आप अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।